टेलिवीजन सीरियल कुंडी भाग लगतार दर्सकों की पहली पसंद बना हुआ है सो में आने वाली ट्विस्ट एंटन दर्सकों को बांदे रखने में अभी भी काम्याब है दोस्तो अब सो की कहानी लेने वाली है एक इंट्रेस्टिंग मोड जहां पर प्रीता और अर्जुन एक बार फिर आमने सामने आ जाएंगी अब यहां पर अर्जुन के पास एक और मोक आ गया है जिसने की वो लूत्रा फेमिली का विस्वस फिर से जीत सकता है सो की कहानी में दिखाये गया की प्रीता करवाचोट का ब्रत वेक्ति है और अर्जुन केते भी करके प्रीता का फास अपने हाथों से तोलने में काम्याव हो जाता है इसके बाद अर्जुन काफी ज़्यादा खोज होता है लेकिन अब यहाँ पर अंजली उसको देखकर सोक्ड हो जाती है अंजली अर्जुन को अपना मकसद याद लाती है और कहती है कि तुमको रिसव और प्रीता को बरवाद करना है तो वही अर्जुन बोलता है कि अभी डील मुझे ही मिलने वाली है यह रिसव का ड्रीम प्रोजेक्ट है और मैं इस प्रोजेक्ट को रिसव से चीन करी रहूंगा जिससे रिसव बरवाद हो जाएगा दोस्तो अब अर्जुन यहाँ पर कामया होती हुए दिखाई दे रहा है सिखर को अर्जुन का प्रोजेक्ट जादा अच्छा लगा है और वो अर्जुन की साथी काम करना चाहता है तो वहीं दूसरी तरफ रिसव बहुत जादा चिन्ताम है और वो ओफिस में लोगों पर चिलाता भी है और कहता है कि इस प्रोजेक्ट में जो भी चेंजिस करने है वो कर दो लेकिन मुझे ये डील चाहिए तो वहीं दूसरी तरफ सरली ने प्रत्वी को भलकाया और कहा कि तुम अर्जुन और प्रीदा से अपना बदला ले क्यों नहीं रहे हो तो वहीं प्रत्वी भी काब्या को किड्नेप करके लूतरास और अर्जुन को दुख पोजाने की मकसद से जाता है साथी वो सरलीन से कहता है कि मैं काब्या को किड्नेप करके उसके बदले में करोनों की रकाम मांगूँगा प्रत्वी काब्या को किड्नेप करने के लिए काब्या की स्कूल पहुँच जाता है दूसरी तरफ प्रीदा को जब ये बात पता चलती है कि काब्या के स्कूल पर टेरिरिस्ट ने अटेक किया है तो वो बेहुस होकर गिर जाती है दोस्तो जब अरजुन को इस बात का पता चलता है तो वो काब्या की स्कूल पहुंचता है दोस्तो अब यहाँ पर काब्या की जान खत्रे में आ गई है एक तरफ टेरिरिस्त है तो दूसरी तरफ है प्रद्वी क्या अब अरजन काब्या को बजा का लूत्रों फेमिली का बिजवास फिर से हासिल कर पाएगा या पर प्रद्वी अपनी साथ जिसमें काम्याब हो जाएगा देखते रहें यह कुल्ली वागो और दोस्तो ऐसी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राब करें और हमें फॉलो करें जिससे आपको हमारी सारी वीडियो सब्सक्राइब है